अनाश्वासो द्वितीय काम वासना तृतीयो जाड्यता प्रोक्ता त्रिदैवं दोष संग्रह। माँ कहती है तीन दोष हैं जिसकी वजह से साधना में जो सफलता मिलनी चाहिए, जो मोक्ष प्राप्ति होनी चाहिए, वो नहीं हो पाती। एक है अनाश्वास यानी अविश्वास, दूसरा है काम वासना, मतलब काम ना हो, कामना खत्म ही नहीं होती, कभी तो बोलना पड़ता है मन को बस हो गया, बहुत हो गया, इनफ डन। और तीसरी है जड़ता, जड़ता मतलब आलस्य। सपने तो बड़ा देखते हैं शेख चिल्ली जैसे, फिर साधन करते समय हाँ, फिर बार्गेनिंग शुरू, कितनी माला की जाए। तो तीनों दोषों से बचना है। जो अविश्वास है ये दो प्रकार का है, संशय और विपर्य दोष। ये दोनों ही दोष तत्परता के मुख्य कारण है। मैंने बता दिया कि आपको दिया गया साधना लेकिन आपको विश्वास नहीं है। दूसरा, एक साधना दिया गया, दुनिया भर के अदर ऑल्टरनेटिव ढूंढते रहते हो, तो दोनों ही आपके दोनों दोनों में मुश्किल होगी। मोक्ष है भी या नहीं, ये पहला संशय दोष कहा गया। मोक्ष है ही नहीं, ये दूसरा दोष है। ये दोनों दोष तत्परता के प्रधान प्रतिबंधक हैं। इससे विपरीत निश्चय करने से क्रमशः ये दोनों दोष निवृत्त हो जाते हैं। किंतु इनकी निवृत्ति का मुख्यतम उपाय तो इनके मूल का नाश कर देना कि भैया गुरु ने कह दिया, शास्त्र ने कह दिया, मोक्ष होता है, अब चलेंगे इस रास्ते पे। आदो श्रद्धा तथा साधु संगो तथा भजन क्रिया, पहले श्रद्धा होनी चाहिए, फिर साधु संग, सत्संग। सत्संग दत्तात्रेय भगवान ने यही कहा, सत्संग सबसे बड़ा। कल प्रश्न किया था ना परशुराम ने कि आपने तीन चीज बताई, पहला चीज आपने सत्संग बताया था गुरुदेव, दूसरा आपने कहा ईश्वर कृपा, तीसरा आपने कहा था कि वैराग्य पूर्ण रहनी। तीनों में से सबसे इंपॉर्टेंट क्या? गुरुदेव ने कहा केवल सत्संग। सत्संग होगा तो अपने आप ईश्वर कृपा होगी, अपने आप वैराग्य आएगा। सत्संग नहीं है तो बाकी के दोनों नहीं होंगे। इसी प्रकार से वही बात यहाँ पर भी समझा रहे हैं कि पहले श्रद्धा कर लो, गुरु ने कह दिया, शास्त्र ने कह दिया मोक्ष होता है। इसमें जो अविश्वास का जो मूल कारण है, माँ कहती है शास्त्र विरुद्ध तर्कों का चिंतन करना, उसे त्याग कर यदि शास्त्र अनुसारी तर्कों का आश्रय लिया जाए तो विपरीत निश्चय मूलोच्छेदन पूर्वक नष्ट हो जाएगा। तब श्रद्धा का उदय होगा और अविश्वास नष्ट हो जाएगा।
काम आदि वासनाएं बुद्धि के श्रवण में प्रतिबंध डालने वाली है, क्योंकि जो बुद्धि काम आदि वासनाओं से भरी होती है वह तात्विक विषय को ग्रहण नहीं कर पाती। ये जो बात मैं आपको बता रही हूँ, इतने ऊंचे ऊंचे तत्व की बात है पूरे गीता में और पूरे इसमें कि आपको निकाल दे। कल कहा जनक जी कहते हैं मैंने केवल एक बार सुना मुक्त हो गया। कोई एक बार अच्छे से सुने और मुक्त हो सकता है, वो इतना सरल है। माँ ने कहा एक दिन में मुक्त हो सकता है, लेकिन बातें तत्व की चलती रहती है, लेकिन आपके दिमाग में केवल आपकी जो भी कामना है, हाँ ये तो ठीक है लेकिन मेरी कामना कैसे पूरी होगी, हाँ ये तो ठीक है मेरी कामना कैसे पूरी होगी। जब प्रश्न आते हैं तो मैं समझ जाती हूँ, इतनी देर एक घंटा गला फाड़ फाड़ के बोला, लेकिन इनका एक ही रहता है, ये काम हो जाएगी क्या ये जप करने से? ये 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 दूसरी दूसरी बुद्धि की दोष, दूसरी दोष, दूसरी बाधा जो माँ भी बता रही है। काम आदि वासनाएं बुद्धि के श्रवण में प्रतिबंध डालने वाली है। सब बताया जा रहा है लेकिन आपकी कामनाएं आपको वो जाने नहीं दे रही है। यह तात्विक विषय को ग्रहण नहीं कर पाती। लोक में भी देखा जाता है कि कामना युक्त पुरुष सर्वदा अपने काम विषय के चिंतन में लगा रहता है। वह सामने रखी वस्तु को देख नहीं पाता और कान में हुई बातों को सुन नहीं पाता जब कामनाएं सर के ऊपर चढ़ी होती हैं, इच्छाएं। अतः जिसका चित्त काम आदि वासनाओं से भरा है उसका शास्त्र श्रवण जो सुन रहा है ना शास्त्र, कहती है माँ, वो तो ना सुनने के जैसा है। उसके लिए वैराग्य से, वैराग्य रूप संपत्ति से काम आदि वासनाओं को वश में करे। काम क्रोध आदि गीता में भी बता रहे रजोगुण से आती है। सेम बात यहाँ पर कहा। माँ कह रही है काम क्रोध आदि वासनाएं तो हजारों हैं। कल हमने चर्चा की थी कि कोई तारे गिन सकता है लेकिन इंसान के अंदर जो कामनाएं हैं उसको नहीं गिन सकता। गुरुदेव दत्तात्रेय कह रहे थे कल। तो यहाँ पर भी माँ वही कह रही है, काम क्रोधी, ये माँ की गीता है, समझ लो आप डायरेक्टली माँ के मुंह से, जैसे कृष्ण ने भगवत गीता दी ना, ऐसी सीधे त्रिपुरा माँ जिनकी तुम भक्ति करते हो उनके मुख की ये विद्या गीता है, जो त्रिपुरा रहस्य की मेन जो जो रहस्य थी ये विद्या गीता। कोई अंतर नहीं है दोनों बातों में, कोई माँ ने कोई अलग बात नहीं करी भगवान कृष्ण से। काम क्रोधी आदि वासनाएं तो हजारों हैं, उनके उनमें काम, माँ कह रही है काम सबका मूल है, उसका नाश होने पर कोई वासना नहीं रहती। सेम बात गीता में बोलते हैं, काम को जीतो। अतः वैराग्य की सहायता से काम वासना नष्ट करे। कौन बोल रहा है? माँ त्रिपुरा, त्रिपुरा की गीता है ये।
समय नहीं है, नहीं तो मैं पूरे श्लोक पढ़ती। अतः वैराग्य की सहायता से काम वासना को नष्ट करे। आशा ही काम कही जाती है। क्या है काम? आशा ही, आशा ही, आशा ही काम करी कही जाती है। और माँ के शब्दों में श्लोक पढ़ने में आनंद आता है, एक श्लोक पढ़ी देते हैं, माँ के शब्द है तो। ततो आशा ही कामः, आशा ही काम संप्रोक्त, एतन्मे स्यादिति स्थिता, सख्येषु स्थूलभूता सा सूक्ष्माक्षक्येषु संस्थिता। आशा ही काम है, और आशा में करता क्या व्यक्ति? मुझे यह मिल जाए, मुझे यह मिल जाए, मुझे यह मिल जाए, मुझे यह मिल जाए, इस रूप में आशा रहती है। और यही काम है, यही काम की वजह से क्रोध आता है, और क्रोध की वजह से मोह होता है, और मोह में आदमी अपना विनाश कर लेता है। माँ कह रही है उस काम वासना पे जीतो, जीत पाओ। जो पदार्थ प्राप्त हो सकते हैं उनमें वह स्थूल रूप में रहती है, और जिनकी प्राप्ति नहीं हो ऐसी कामनाएं सूक्ष्म रूप में रहती। एक तो है सामने मिल जाए, और एक केवल आप आशा करते हो मिल जाए बस, मिल जाए बस, कैसे भी मिल जाए, कुछ दे दो साधन कि मिल जाए। तो कामना सामने कोई वस्तु दिख रही मिल जाए, और एक होता है केवल आपकी कल्पना में। तो काम वासना जो है ये दोनों तरीके से आपको घेर करके रखती है। इसीलिए जो मोक्ष के लिए जो तत्परता होनी चाहिए वो तत्परता आती नहीं। माँ कह रही गीता में, विद्या गीता में, इस गीता का नाम है जैसे कृष्ण का गीता भगवत गीता, ये गीता का नाम है विद्या गीता। बुद्धि का जड़ता रूप तो तो तीसरा दोष है मनु मुनिवरो, उसे अभ्यास आदि के द्वारा निवृत्त कर, करना तो सर्वथा असंभव है, जिसके कारण तत्परता पूर्वक सुनी हुई बात भी बुद्धि में नहीं जाती। वह जड़ता रूप महान दोष सभी पुरुषार्थों को व्यर्थ कर देने वाली है। उसकी निवृत्ति का उपाय तो परमात्मा देव की उपासना के सिवाय और कोई नहीं है। साधक की उपासना की न्यून न्यून अधिकता के अनुसार मैं उसकी जड़ता को दूर कर देती हूँ। कहती है माँ कि जड़ता है, इग्नोरेंस है, आलस्य है, तमस भरा हुआ है, लेकिन यदि वो श्रद्धापूर्वक कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, तो मैं मैं उसको दूर कर देती हूँ। उस जड़ चित्त वाले साधक को उसकी जड़ता की न्यूनता या अधिकता के अनुसार अथवा अगले जन्म के फल की प्राप्ति, उसको जैसा उसका होता है जड़ता या न्यूनता, उससे उसको अगले जन्म में जो प्राप्ति होती है, गीता में जो सिखाया सेम, कि कोई योग भ्रष्ट हो गया। अब यहाँ पर ये तीनों कारण की वजह से कोई योग भ्रष्ट है, तो माँ कहती है ना अगले जन्म में उसके फल की प्राप्ति मैं करा दूंगी उसको।
माँ फिर कहती है, आशीर्वाद देती है सोलहवें श्लोक में, सर्वसाधन संपत्तिर ममैव प्रणिधानतः उपयाति च यो भक्त्या सर्वदा मामैक मामैक तत्व तत्वात्। कहती हैं सब प्रकार के साधनों की पूर्णता मेरी उपासना से होती है। जो सर्वदा निश्चल भाव से मेरी उपासना भक्ति भाव से करता है, वह साधन के सभी विघ्नों को पार करके कृत्य कृत्य हो जाता है। ये तीनों दोष हमें होगा हमारी बुद्धि में। काम वासना हजारों होगी, हजारों कामनाएं होंगी, सैकड़ों, अनगिनत। हो सकता है ज्ञान है, अज्ञानी भी है, जड़ता बहुत है हमारे अंदर, सब है। हो सकता है विश्वास की भी कमी हो हमें, लेकिन यदि हम मंत्र निष्ठा, गुरु निष्ठा, इष्ट निष्ठा करके और माँ की ये जो वाणी है इस पर श्रद्धा करके यदि हम साधन कर रहे हैं, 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 तो माँ का यह आशीर्वाद है, उनकी उपासना से ये तीनों दोष इस जन्म नहीं तो किसी न किसी जन्म में, माँ ने कहा एक दिन, दो एक दिन, एक महीना, एक साल, कई साल, कई जन्म, लेकिन मैं करा जरूर दूंगी।